ग्वालियर पहुँचे केंद्रिये मंत्री जोते रादित्य सिंधिया ने शिवसेना का चुनाव चिन शिंदे गुट को दिये जाने को इलेक्शन कमिशन का सही फैसला बताया। रेलवे स्टेशन पर पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए उन्होंने कहा एक नात्र शिंदे बाला साहब ठाकरे की बिरासत को संभालने का काम कर रहे हैं। बे महरास्ट्र में दो लोग सभा सीटों के बीजेपी प्रभारी हैं। सिंध्यान उमीद जताई है कि महरास्ट्र के मुख्यमंत्री एक नात्र शिंदे और उप्रमुख्यमंत्री देवेंद्र फर्णवीस के नितरुत्त में प्रदेश में तेजगती से विकास कारे हो रहे हैं। विगत दिवस कुनों में अफरीका से आए 12 चीतों का सवाल पोचने पर उन्होंने खुशी व्यक्त करते हुए कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की दूर गामी सोच के कारण ही ये संभव हो पाया है। जिर्वाह कर रही है और उसी के साथ महाराष्ट्रा की जनता भारते जनता पार्टी और शिफसेना शिंदे साब की गडबंदन के आधार पर विकास और प्रगती के रहा पर अग्रसर हो रही है। जैसे हम लोग विकास और प्रगती दुबारा महाराष्ट्रा में शिंदे साब और फट्नवेस जी के नित्वत में डबल इंजिन की सरकार प्रधानमंत्री जी के साथ चाहे हाईवेस की बात करें, एरपोर्ट्स की बात करें, नई-नई योजनाओं की बात करें, एक नई त की ब्रगती ला रहे है, मुझे विश्वास है कि महाराष्ट्रा भी उस प्रथम पंक्ती में जैसे सर्वशेष रहा है, वैसे ही रहेगा। मास्टर को लेकर, उन बारत चीतों को लेकर आया है, और जिस फूर्ती के साथ नए वातवर्ण में, पून रूप से जोशीले वातवर्ण में और जोशीले सुभाव के साथ, उन चीतों ने भी हमारे कुनों के वातवर्ण को अपनाया है, मुझे पूरा विश्वास है कि अ मास्टिया हो गई है, उसके आधार पर आने वाले दिनों में, मद्यपदेश के नहीं, देश के नहीं, लेकिन विश्व के परियटक कूनों पालपूर आएंगे, एक और स्थम्ब, प्रधान मंत्री जी ने भारत की आधर शीला का विश्व पड़ल पर स्तापित किया है, औ और उनको तैय दिल से हम धन्यवाद अर्पित करना चाहते हैं.